Hello and welcome friends, यहाँ पर देख सकते हैं यह एक menu driven program है और इस program के अंदर हमने push और pop का use किया है इसके अलावा exit का भी use किया है और सबसे पहले तो एक empty stack बनाया है यानि यहाँ पर function बनाने के लिए def keyword का use किया है और is empty नाम से एक function मराया है फिर उसमें push करवाया है stack को यानि items जो भी होंगे वो push होंगे और फिर pop भी करवाया है तो अभी हम अगर चलाएंगे तो इसमें तीन option आपको नजर आएंगे पहला तो आपको नजर आएगा कि push करवाने के लिए आप one press कर सकते हैं pop करवाने के लिए यानि हटाने के लिए आप two press कर सकते हैं और अगर इस program से बाहर आना है तो आप three press कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर आपको यह program के ताप हमारे टेलिग्राम चैनल से इसे ले सकते हैं फिलाल यहाँ पर F5 प्रेस करता हूँ और एंटर करता हूँ जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे यह व oraz किचेगा दिखाई पड़ेगा, enter the item to push on to the stack यानि stack में जो push करवाना है वो item लिखिए, तो यहाँ पर एक नाम मैं डाल देता हूँ, जैसे मैं अपने channel का नाम यहाँ डाल देता हूँ, computer and excel solution, तो यह हमने डाल दिया है इस तरीके से, ठीक है और जैसे ही enter करेंगे, तो यह जो है stack के अंदर push हो चुका है, बात है pop कराने की, तो pop कराना यानि remove करना, तो यहाँ पर अब हम two प्रेस करने वाले हैं, ठीक है तो यहाँ two जैसे ही press करेंगे, तो enter करेंगे, तो यहाँ पर कह रहा है pop the item अगर आप इसमें और भी pop कराना चाहेंगे, यानि एक ही item जो था आपके पास, अगर आप इसे दुबारा से remove करना चाहेंगे, तो आप तो है ही नहीं, तो empty stack बढ़ता है गई, तो देखिए यह क्या लिखा हुआ है, stack is empty, cannot pop, और अगर बाहर आना है तो three press कीजिया, बाहर आजाएंगे, लिखा हुए exiting the program, good bye, ठीक है, तो इस तरीके का यह program है, ठीक है, अगर यह program चाहे है, तो आप हमारे telegram channel में जाकर की से ले सकने है, ठीक है, telegram channel का ना में सूरा सर कर्प्यूटर वाले, ओके,